जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। देखो, इस वीडियो में बात करेंगे यूपीएसआई 2021 के बारे में। एग्ज़ाम नज़दीक है, क्या होनी चाहिए हमारी स्ट्रेटजी, इन सब बातों पे बात होगी। देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं अपने टारगेट पे कि हमारा टारगेट कितना नंबर होना चाहिए। टारगेट हमारा 120 क्वेश्चन का होना चाहिए, 120 क्वेश्चन का। हर सब्जेक्ट में चार सब्जेक्ट होते हैं, हर सब्जेक्ट में 40 क्वेश्चन आते हैं और इसमें एक 14 वाला जो है विशेष को ध्यान देना है। देखो 14 जो है ना, इसको भूल जाओ, ये 14 जो है लंका लगाने वाला आदमी है। अगर आपकी किस्मत अच्छी रही, पेपर अगर नॉर्मलाइजेशन हुआ, पेपर मान लीजिए आपका टफ हो गया तो आपका यहाँ तो बढ़ गया, मान लो 15 हो गया, 16 हो गया, ये तो आपका फ़ायदा हो गया। लेकिन अगर मान लो पेपर आपका आसान हुआ तो 12 हो गया और यहीं पे आपका सारा सपना धरा का धरा रह जाएगा और आप यहीं फेल हो जाओगे। तो इसलिए 14 है ना, जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि चलो हम जीएस नहीं पढ़ेंगे, 14 ही क्वेश्चन बस करना है, बस पास हो जाएंगे, तो ये चीज़ एकदम भूल जाना। तो ये चीज़ मैंने आपको समझा दिया। इसके बाद एग्ज़ाम हॉल में हॉल में पेपर कैसे करना है, पहले जैसे हिंदी हो गया, जीएस हो गया, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया। सबसे पहले आपको हिंदी और जीएस उठाना है, है ना। यहाँ पे हिंदी और जीएस पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट एक एवरेज लेके चलना है। मान लो जीएस में बीस मिनट लग सकता है। और जो बच्चे ये सोच रहे हैं ना कि हिंदी तो पाँच मिनट में मारेंगे और जीएस को दो मिनट में मारेंगे, तो भाई आप सपना देख रहे हो। चपरासी का पेपर देने आप नहीं जा रहे हो, एसआई का पेपर देने जा रहे हो, पहली चीज़। तो पंद्रह पंद्रह मिनट आपका एवरेज लगना ही है। बहुत ज़्यादा भाई किसी कोई एक मिनट बचा लेगा, कोई दो मिनट बचा लेगा, इससे ज़्यादा नहीं बच पाएगा भाई। उसके बाद मैथ्स तो बचा, हम यहाँ पकड़ के चलते हैं, आए आपका तीस मिनट लग गया, बचा आपके पास डेढ़ घंटा। डेढ़ घंटा मतलब नब्बे मिनट। नब्बे मिनट में आप पचास मिनट दो मैथ्स को और चालीस मिनट दो आप रीजनिंग को, तो ठीक है। इस तरह से आप बांट को इसको सॉल्व करो, पेपर को सॉल्व करो। और हाँ, एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है, जो हमारा टारगेट है 120 क्वेश्चन, ये टारगेट हमको 120 लेके चलना है, हमको 160 लेके नहीं चलना है। 160 लेके हमको जो चलेंगे तो हम विद्वान बन जाएंगे, इसलिए 160 हमको लेके नहीं चलना है। अब हम सब लोग सबसे पहले बात करते हैं मैथ्स की, कि, कि मैथ्स हम कैसे पढ़ें, क्या रणनीति हो, कैसे हम अपना मैथ्स ऐसा कर सकें कि हम कम से कम अच्छा नंबर पा सकें या फिर पास हो सकें, जिनका मैथ्स कमज़ोर है हम पास हो हो सकें, ठीक है। तो देखो मैथ्स के जो चैप्टर हैं लिखते जाना भाई, percentage, profit loss, average, ratio, ratio के बाद आता है पार्टनरशिपिंग मतलब साझेदारी, एज, एज के बाद जो है मिश्रण एंड एलिगेशन मतलब मिश्रण मतलब एलिगेशन, ठीक है। Time and work, time and work में ही पाइप टंकी भी आ जाता है, पाइप।
उसके बाद जो है time and distance, T D T D में ही ट्रेन आ जाता है और बोट आ जाता है। उसके बाद S I C I most important chapter है, भिन्न। उसके बाद जो है नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम में आपको तीन चार पाँच चीज़ें पढ़नी है। पहला A P G P, A P G P यहाँ पे एच पी नहीं पढ़ना है, एच पी को ख़त्म कर दो। उसके बाद यूनिट डिजिट मतलब इकाई का अंक, विभाजकता, शेषफल प्रमेय। उसके बाद आपका हो गया बार, बार मतलब ये समझ रहे हो ना, बार तो पढ़ा ही हो गया। L C M S C F, L C M H C F, L C M S C F, वर्गमूल घनमूल, वर्गमूल घनमूल, और इसके अलावा जो है डिजिटल सम। ये जो आपका इतना इतना बड़ा चैप्टर जो निकल के आपके पास आ रहा है, ये चैप्टर, ये चैप्टर अक्सर लोगों का तैयार रहता है। अब इसमें आपके कुछ टूल्स भी होते हैं, जैसे पहाड़ा हो गया, जैसे पावर हो गया, जैसे वर्गमूल घनमूल का जो ट्रिक्स होता है, ये सब ये सब तो आपके ऊपर है, ये सब आप तैयार करिए। तो अब मेरे बात सुनो, करना क्या है, ये जितने चैप्टर है ना, जैसे आप परसेंटेज पढ़ रहे होंगे, इतने दिन से तो फॉर्म निकला है या उसके पहले से भी बहुत लोग तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसा तो है नहीं पढ़े नहीं होंगे, तो भाई पढ़े होगे तो नोट्स वोट्स अपना बनाए होगे, है ना। आप लोग नोट्स बनाए हो तो भाई अपना एक दिन उठाओ परसेंटेज का, चार घंटा पाँच घंटा छः घंटा लग जाए, ठीक। अपने नोट्स को पूरा रिवीजन कर लो। मतलब कहने का मतलब समझो इस तरह से कि सामने युद्ध होने वाला है या युद्ध की आशंका है, तो हम अपने हथियार को पोछ पाछ के तेल लगा के रख रहे हैं। तो परसेंटेज का मान लो हमको एग्ज़ाम में सवाल लगाना है, एग्ज़ाम मेरे लिए एक युद्ध है, यहाँ पे हमको सवाल लगाना है, तो परसेंटेज का जो भी फॉर्मूला होता है, जो भी ट्रिक है, जो भी हम आज तक जो चीज़ें सीखे हैं, वो सब हम एक बार बस तीन से चार घंटे में रिवीजन कर लिए। इसी तरह हम इन प्रॉफिट लॉस का, एवरेज का, रेशियो का जो भी हम पढ़े हैं, इन सब का हम एक एक बार रिवीजन कर लिए। रिवीजन करने के बाद क्या करना है, रिवीजन करने के बाद जो है हमको जो प्रीवियस ईयर का घटना चक्र का बुक आता है, जिसमें तेईस सेट या बाईस सेट ऐसे एक दिया हुआ है, वहाँ पे जो मैथ्स के क्वेश्चन है चालीस क्वेश्चन, उनको हमको सॉल्व करना है, ठीक। उसके बाद हमको डेली डेली का डेली ये एक एक दिन में एक एक सेट सॉल्व करते जाना है, तेईस सेट है। उसके बाद जो समय बचे उसमें डेली हमको पचास क्वेश्चन लगाना है, क्योंकि देखो जब हम दौड़ने जाते हैं तो बारह राउंड की जगह हम तेरह से चौदह राउंड लगाते हैं, तेरह से चौदह राउंड लगाते हैं ताकि भाई मान लो बारह राउंड मेरी क्षमता है तो हम तेरह चौदह लगाते हैं, जिससे हमको फ़ायदा होगा, बारह तो हम एग्ज़ाम में दौड़ ही जाएंगे। तो जब चालीस क्वेश्चन आ रहा है, अगर हम डेली पचास क्वेश्चन लगाएंगे तो जाहिर सी बात है मेरा फ़ायदा होगा। तो ये तो बात हुई मैथ्स के आधे चैप्टर की, जो मैक्सिमम लोगों का तैयार होता है और उसको कैसे टिक करना है, मतलब कैसे करना है।
अब देखो आगे, इस चैप इन चैप्टरों के अलावा जो है एक फुटकर मैथ होता है। फुटकर मैथ, इसको हम अपना विशेष नाम दिए हैं फुटकर मैथ। ये नया आना शुरू है, पहले एग्ज़ाम में ये सब चीज़ें नहीं आती थी, अब आने लगी हैं। और यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा। जैसे एक होता है सांख्यिकी, जिसमें बारंबारता बहुलक वगैरह आता है। एक होता है क्रमशः चयन संचय, मतलब परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन। उसके बाद एक होता है प्रायिकता, मतलब प्रोबेबिलिटी, ठीक। उसके बाद होता है सेट, मतलब समुच्चय, समुच्चय थ्योरी, समुच्चय थ्योरी, सेट थ्योरी। और एक होता है डीआई। यहाँ से तो एक एक क्वेश्चन, मतलब चार क्वेश्चन आना हंड्रेड परसेंट तय है। यहाँ से आपका तीन से चार से पाँच क्वेश्चन आ सकता है। कभी एक डीआई में तीन क्वेश्चन दे दिया, कभी चार दे दिया, कभी पाँच दे दिया। हम अगर पकड़ के तीन ही क्वेश्चन चलते हैं तो चार और तीन हो गया सात। इसके पहले जो आपको हम अर्थमेटिक वाला बताए थे, जो इसके पहले अभी बताए हैं थोड़ी देर पहले, उसमें जो जो टॉपिक बताए हैं वहाँ से आप पकड़ लो बाईस से इक्कीस से बाईस क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट उतने टॉपिक से आएंगे, हंड्रेड परसेंट। सात क्वेश्चन ये जोड़ लो, बाईस सात कितना हो गया, उनतीस क्वेश्चन। आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो मैथ्स में हमारा चालीस क्वेश्चन आता है, इस चालीस क्वेश्चन में जो है पैंतीस नंबर का तो मैथ्स होता है और पाँच नंबर का इसमें रीजनिंग होता है। अब अभी अभी ये देखो पैंतीस क्वेश्चन की बात हम कर रहे हैं तो उनतीस क्वेश्चन तो मेरा ये फुटकर मैथ्स है और अर्थमेटिक वाला जो था वहाँ से आ गया, ठीक है। उनतीस कितना हो गया अपना, उनतीस क्वेश्चन। पाँच क्वेश्चन ही हटा दो, छः क्वेश्चन का जो हिसाब किताब गड़बड़ा रहा है उसमें जो है, अब देखो जो मैक्सिमम बच्चों का मैथ्स जहाँ पे कमज़ोर होता है, है ना, जैसे एल्जेब्रा, एल्जेब्रा हो गया, घातांकरणी और सरलीकरण, यहाँ से आपका चार से वही तीन से चार क्वेश्चन मतलब मोटा मोटी आ जाएगा, है ना। तो आपका एक ये उनतीस है, इसको तीस पकड़ लो, मान लो एक दो क्वेश्चन आगे पीछे, ये भी दो तीन क्वेश्चन आगे पीछे, तो आपका यही तीन से चार क्वेश्चन यहाँ से आ जाएगा, एल्जेब्रा, घातांकरणी और जो है ये सरलीकरण। अब देखो ये वाला जो आपको नहीं आता है पोर्शन, ये मैक्सिमम बच्चों का यही याद, तो भाई इसको छोड़ दो। चार क्वेश्चन के लिए अब आज की डेट में, जबकि एग्ज़ाम इतना नज़दीक है, आज की डेट में ये इस चार क्वेश्चन के लिए ना डेली का चार चार घंटा देना मतलब कोई फ़ायदा नहीं है, तो इसको अब छोड़ दो, ठीक। जो आपका अर्थमेटिक वाला मैंने बताया था और जो है आपका फुटकर वाला मैथ्स बताया है हमने, इन दोनों को आपको तैयार करना है। और प्लस एक ये फुटकर में ही डी आई आ गया। आप मोटा मोटी ये समझो तीस क्वेश्चन आपका यहाँ से तैयार है। आप तीस में कितना गलत कर सकते हो, हम मानते हैं भाई मैथ्स में आपको हंड्रेड परसेंट आप करोगे, मतलब गलत होने के अगर आपको आता है तो गलत नहीं होगा।
भाई पच्चीस कर लोगे, पाँच नंबर का रीजनिंग आता है, रीजनिंग पाँचों का पाँच मारो, आपका तीस क्वेश्चन यहाँ से बन गया। अगर आपको ये सब अलजबरा वगैरह आता है तो कोई बात ही नहीं है। वैसे इसमें कोशिश करो कि भाई मैथ में अर्थमेटिक जो तुम्हें आता है, भाई अलजबरा नहीं आता है, खत्म करनी नहीं आता है, सरलीकरण नहीं आता है, चलो ठीक है भाई जो आता है उसमें तो कम से कम गलत ना करो भाई। Percentage profit D I C I ये सब में तो गलती मत करो भाई, है ना। तो इसमें अपना मैथ्स ऐसे पढ़ना है। अब मैथ्स को इसके उसके बाद जो है यहाँ से पढ़ लिए, उसके बाद हमको घटना चक्र पे जाना है, टेस्ट सेट का जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करना है, फिर डेली पचास पचास क्वेश्चन को हमको डेली सॉल्व करते जाना है। हमारा फ़ायदा इसको क्या हुआ, एक एक बार हम सारे चैप्टर को अपने दोहरा लिए, मतलब हर चैप्टर का हर एक टेक्निक मेरे दिमाग में घुसा रहेगा भी। और उसके बाद हम प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, धड़ाधड़ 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 चीज़ें हमको याद आती जा रही हैं और दिन पर दिन जो है आपका फ़ायदा ज़रूर होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। तो मैथ्स की पूरी टेक्निक आपकी ये रह गई। अब हम बात करते हैं रीजनिंग की। पूरा समझना भाई, एकदम बहुत सोच समझ के बताए हैं हम, गलत नहीं होगा ये, क्योंकि देखो मैथ्स का सिर्फ प्रैक्टिस करने का क्या मतलब है। मान लो आप परसेंटेज पढ़े हो, ठीक है, छः महीना पहले पढ़े होगे, जब ऑफलाइन पढ़े होगे या कहीं कोर्स लेके पढ़े होगे छः महीना पहले, ठीक भाई वो चीज़ वो ट्रिक आपको याद है, उन सर का कॉन्सेप्ट आपको याद है। अगर आप रिवीजन नहीं किए तो आपको नहीं याद होगा, इसीलिए पहले एक बार रिवीजन कर लो तब प्रैक्टिस पे आओ। और स्टार्टिंग से पढ़ने का तो आपको मतलब है नहीं, है ना। अगर एग्ज़ाम लेट हो गया तब तो भाई ठीक है, वरना स्टार्टिंग से पढ़ने का अब चैप्टर वाइज तो कोई मतलब नहीं है। अब बात करते हैं भाई रीजनिंग की। देखो रीजनिंग सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है पूरे एग्ज़ाम की में। पाँच नंबर आपका मैथ्स वाले पोर्शन में आ रहा है और रीजनिंग में आपका चालीस क्वेश्चन आ रहा है, मतलब टोटल पैंतालीस क्वेश्चन ये आपको देके जाएगा रीजनिंग। सोचो कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है रीजनिंग। और और सबसे पहले रीजनिंग में आगे बढ़ने से पहले हम बता दें कि जो बच्चे सोचते हैं कि रीजनिंग हमको आती है, पहली चीज़ रीजनिंग हलवा है भाई, वो गलत फहमी में हो आप, समझ लो मेरी बात को। तो अब इसमें क्या करना है भाई, इसमें भी सेम वही ट्रिक कि रीजनिंग के जो जो चैप्टर हैं वो एक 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 दिन में आप एक एक चैप्टर ख़त्म करते जाओ। पढ़े तो हो गई, कोर्स लिए हो गया, जो भी है कहीं से पढ़े हो गए, अपना रीजनिंग का एक एक दिन में एक एक चैप्टर ख़त्म करते जाओ। फिर आपको प्रैक्टिस करना है। देखो कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर है उनको अच्छे से ध्यान देना, जैसे कि जैसे कि अपना हो गया जितने ये सब कथन तर्क वाले, कथन तर्क, वेन आरेख, न्याय निगमन होता है, निगमन, पूर्व धारणाएँ और प्रभाव होता है, घड़ी कैलेंडर, कैलेंडर और उसके अलावा जो है कथन कार्यवाही, कथन कार्यवाही, कथन कार्यवाही और सिटिंग अरेंजमेंट, सिटिंग अरेंजमेंट कोडिंग डिकोडिंग और पज़ल, पज़ल मतलब पहेली, है ना। ये घड़ी कैलेंडर हो गया ना, घड़ी कैलेंडर नाम बताया ना, आप सुन सुन के लिख लेना, है ना। तो ये जितने इंपॉर्टेंट चैप्टर है ना, इन पे विशेष ध्यान देना भाई। और जो ये लॉजिक वाले हैं ना, कथन निर्गमन और ये सब जो है प्रबंध कार्यवाही, इस पे एकदम विशेष फोकस करना भाई, इसमें गलत ना हो, है ना, क्योंकि ये सब तीन तीन चार चार क्वेश्चन आते हैं। मशीन इनपुट, ये सब एकदम अच्छे से पढ़ डालो। तो इस ये सब आप जब प्रैक्टिस कर लो, उसके बाद सेम आपको वही करना है कि जो तेईस सेट आपको प्रीवियस ईयर का दिया हुआ है, है ना, घटना चक्र में जो तेईस सेट आपका जो बुक आती है प्रीवियस ईयर की, पहले आप उसको सॉल्व कर लो, है ना। उसके बाद आपको क्या करना है, प्रैक्टिस सेट जो थोड़ा हार्ड प्रैक्टिस सेट हो रीजनिंग की, उसको आपको डेली पचास पचास क्वेश्चन इसके भी सॉल्व करने हैं। पहले सारे चैप्टर को एक एक बार पढ़ लो, जैसे कॉन्सेप्ट, जैसे क्लॉक है, क्लॉक है ना, ऐसे क्लॉक चैप्टर है, तो क्लॉक चैप्टर में क्या करना है, जितने भी इसके फार्मूला है, जैसे सूत्र है, सब कुछ आपको तैयार कर लेना है, ताकि आप जब प्रैक्टिस सेट लगाओ तो यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें याद रहें। नहीं तो आप प्रैक्टिस सेट लगाओगे फिर आप ये सोचोगे कि अच्छा इसका फार्मूला क्या था। तो रिवीजन करने का यही फ़ायदा होता है भाई, रिवीजन कितना भी आप पढ़ लो ना, रिवीजन नहीं करोगे तो सब बेकार है। तो यहाँ से आपका मैथ्स रीजनिंग ऐसे तैयार हो गया। देखो मैथ्स कितना है, मान लो पंद्रह चैप्टर है, पंद्रह दिन आप दोहराए, है ना। अभी आज मान लो कितना था, ये वीडियो जब भी जाएगा, आज वैसे दस नौ नौ तारीख है, माँ बीस सितंबर तक आपका पूरा दस बारह चैप्टर है वो ख़त्म हो जाएगा, बीस से बाईस, ठीक। उसके बाद आप प्रैक्टिस सेट लगा लो, आपके दिमाग में सोचो सारे चैप्टर का सारा कॉन्सेप्ट भर चुका है, आप प्रैक्टिस भी कर चुके हो। अब आपका एग्ज़ाम, और हाँ एग्ज़ाम देखो आपका कब होगा, एग्ज़ाम आपको लिख के ले लो हमसे इक्कीस अक्टूबर के बाद ही होगा, पहले नहीं होगा। ये आप हमसे लिख के ले लो, हंड्रेड परसेंट दावे के साथ बोल सकते हैं कि इक्कीस अक्टूबर के बाद जब भी डेट पड़े तो पड़े, लेकिन उससे पहले नहीं होगा। तो आप इस तरह से अपना इसको रिवीजन करो। अब हम लोग बात करते हैं जीएस पे। मैथ रीजनिंग हो गया भाई, ये तो देखो मैथ रीजनिंग और हिंदी ऐसा टॉपिक है ना कि इसमें ज़्यादा ताम झाम नहीं है, सिंगल सिंगल है, सिंगल सिंगल हो जाता है। जीएस में होश उड़ जाएगा। अब बात पहले जीएस से पहले हम बात कर लेते हैं गुरु हिंदी की, क्योंकि हिंदी पे जो, और हाँ भाई हिंदी, हिंदी को भी आगे बढ़ने से पहले जान लो, हिंदी को हलवा नहीं समझना है। ऐसे पिछली बार बाकी सब्जेक्ट की तुलना में हिंदी थोड़ा सा कमज़ोर आ गया था, बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं आया था भाई, लेकिन थोड़ा सा कमज़ोर आ गया। लेकिन अब की बार फायरमैन का जो पेपर हुआ देखे थे, हिंदी शायद कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछा था ना जो पीसीएस में पूछता है, है ना। तो हिंदी को कमज़ोर नहीं देना है, क्योंकि हिंदी को कमज़ोर समझे और हिंदी अगर टाइट आ गया तो फुस। पहली चीज़ देखो बाबू, दुश्मन को कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए, पहली चीज़ है ये। हिंदी में, हिंदी को देखो दो पार्ट में बांटो, एक है रटने वाला पार्ट, एक है थ्योरी वाला पार्ट।
है ना। रटने में आपका जैसे विलोम, पर्यायवाची, उसके बाद जो है अपना अनेकार्थी हो गया, तो ये सब कुल मिला के आप ये समझो रटने वाली चीज़ें हैं। थ्योरी में संधि हो गया, समास हो गया, है ना, संधि हो गया, समास हो गया, ये सब जो है आपका थ्योरी वाला, कारक हो गया, लिंग हो गया, वचन हो गया, ये सब जो समझने वाला चीज़ है, एक बार समझने के बाद तो ये थ्योरी वाला चैप्टर एक एक बार आप तो पढ़ ही चुके होगे, एक एक बार इसको भी जो है रिवीजन कर लो और इसके बाद इसका प्रैक्टिस करो। रटने वाली चीज़ भाई अपना डेली बना लो कि भाई हमको पचास ठो आज विलोम याद करना है, आज हमको पचास अपना तद्भव तत्सम याद करना है, आज हमको पचास पर्यायवाची याद करना है, अपना ये इस हिसाब से इसको बना लो। तो जो सिलेबस है उसको दो पार्ट में बांटो, एक ये ये पार्ट को अपना एक बार रिवीजन करने के बाद इसको बढ़िया से पढ़ने के बाद इसका रिवीजन करो और इसको डेली रटते रहो और इसका प्रैक्टिस लगाते रहो, है ना। तो ये अपना हिंदी, और हाँ हिंदी साहित्य जो है ना, जैसे उसमें पुरस्कार आ जाता है, लेखक वगैरह आ जाता है, तो उसको एक बार बढ़िया से पढ़ डालो, कौन से राइटर किस काल के हैं, मेन मेन उनकी कौन कौन सी कृतियाँ हैं, तो ये सब वीडियो हमारे चैनल पे भी पड़ा हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हो। तो हिंदी का आपका ये ट्रिक हो गया। अब बात करते हैं भाई खतरनाक जीएस की। देखो जीएस में सबसे पहले बात करते हैं हम लोग संविधान की। संविधान की बात सबसे पहले हम लोग करते हैं, संविधान की बात। इसको अब देखो आप तो पढ़ चुके हो, तो पहले आपको क्या लेना है परीक्षा वाणी। यहाँ से जैसे मान लो आप यहाँ से पढ़े राष्ट्रपति, फिर ये घटना चक्र की जो पुनरावलोकन किताब आती है, ये ये पुनरावलोकन, ये राष्ट्रपति जैसे यहाँ से आप पढ़े पहले जितना भी समय आपको लगा, फिर इस राष्ट्रपति का क्वेश्चन आपको ये घटना चक्र की जो पुनरावलोकन आती है यहाँ से आपको सॉल्व करना है। और इस तरह इस तरह से कर करके आपको पूरा संविधान का डेली एक एक टॉपिक निपटाना है। जैसे आप भाई आज राष्ट्रपति पढ़े, आज जो है उसके बाद जो है हम अपना केंद्र राज्य पढ़ लिए, केंद्र राज्य के बीच संबंध पढ़ लिए, एक दिन हम निर्वाचन पढ़ लिए, एक दिन हम कोर्ट के बारे में पढ़ लिए, एक दिन नीति निर्देशक तत्व पढ़ लिए, एक दिन जो है मौलिक अधिकार पढ़ लिए। इस तरह से आपको एक एक दिन में एक एक चैप्टर यहाँ से सॉल्व करते जाओ और प्लस परीक्षा वाणी से अपना थ्योरी सेक्शन पढ़ते जाओ, है ना। और फिर क्वेश्चन को जो है सॉल्व करते जाओ, सॉल्व करते जाओ। फिर और इसके अलावा क्या करना है भाई, जैसे डायरेक्ट कभी कभी इसमें कुछ धारा भी पूछ लेता है, अरे धारा धारा सॉरी अनुच्छेद पूछ लेता है, आर्टिकल पूछ लेता है, है ना।
तो उसका भाई अपना ट्रिक बना, जैसे भाई चौदह से अट्ठारह तक है, है ना, तो इसमें ऐसे अपना ट्रिक बनाओ, चौदह में क्या है, पंद्रह में क्या है, सोलह में क्या है, सत्रह में क्या है, अट्ठारह में क्या है, ये अपना अपना ट्रिक बताओ। चाहे कोई ट्रिक बताया है किसी की वीडियो में, वहाँ से देखो, क्योंकि डायरेक्ट कभी कभी देखो एक से लेकर आपका जो है पचास तक तो ये तो इम्पोर्टेंट है, ये आपको हंड्रेड परसेंट आपको एक एक धारा इसकी याद होनी चाहिए। अरे धारा वही अनुच्छेद मतलब याद होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये आपको एकदम कर लेना है, इस तरह से आपका संविधान यहाँ से तैयार हो जाएगा। और नीति निर्देशक तत्व पे विशेष ध्यान देना है, राष्ट्रपति पे विशेष ध्यान देना, अखिल भारतीय सेवा, निर्वाचन, पंचायत, ये सब जो इम्पोर्टेंट चैप्टर है इस पर आपको विशेष फोकस करना है। उसके बाद बात करते हैं मूल विधि की। देखो देखो संविधान जो है, संविधान जो था वहाँ से आपका मिनिमम जो है, मिनिमम टू मिनिमम क्वेश्चन आएगा। तो आप ये मान के चलो चौदह से पंद्रह क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा। हंड्रेड परसेंट तो कुछ नहीं होता, नाइन्टी नाइन परसेंट पकड़ो मूल विधि से। देखो फिर देखो पहले मूल विधि में हम बता दे रहे हैं, देखो अगर तो ज़्यादा नहीं पढ़ना है तो पहले आईपीसी पढ़ डालो, क्योंकि इसमें से छः से सात क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। आईसी आईपीसी पढ़ लो, सीआरपीसी पढ़ लो, ये अच्छे से पढ़ना है आईपीसी, ठीक है। उसके बाद फिर तुम्हारा जो है सूचना पढ़ लो, सूचना का अधिकार। उसके बाद एक इम्पोर्टेंट होता है हटावे आयकर, आयकर अधिनियम। उसके बाद पर्यावरण, वन्य जीव, है ना, वन्य जीव के बाद भूमि अधिग्रहण और जनहित याचिका, महिलाओं वाला जो एक है घरेलू हिंसा, और एक महिलाओं वाला और है दहेज प्रतिषेध अधिनियम, दहेज प्रतिषेध अधिनियम, एस टी एस सी अधिनियम, एस टी एस सी अधिनियम, यातायात, और कौन सा था भाई मानवाधिकार, मानवाधिकार, और इम्पोर्टेंट वाद, I am P important वाद मतलब केस, है ना। ये आपकी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं भाई। अब इसको पढ़ने का क्या ट्रिक है, मूल विधि को पढ़ने का क्या ट्रिक है। मूल विधि में देखो आईपीसी आप पढ़े हो, आपके पास नोट्स है, ठीक है ना, आईपीसी आप पढ़ लो, आपके पास नोट्स है। अब आप क्या करो कि पहले देखो आईपीसी, जैसे आईपीसी क्या है ना, आप इसमें धारा रटने के चक्कर में मत आ जाओ कि भाई बारह में ये है, तेरह में ये है, पंद्रह में ये है, अट्ठारह में ये है, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस पाँच सौ ग्यारह तक चले गए। एक एक धारा याद करने में भाई उतना धारा नहीं पूछेगा वो, हमसे लिख के ले लो। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट धारा पूछेगा, जैसे धारा चौबीस पूछ दिया, धारा चौबीस में क्या है, धारा पच्चीस में पूछ लिया क्या है, धारा चौ इम्पोर्टेंट, उसके बाद तैंतीस पूछ लिया, चौंतीस पूछ लिया, पैंतीस पूछ लिया, है ना, इकहत्तर पूछ लिया, है ना, छियानवे से एक सौ छः तक पूछ लिया प्राइवेट डिफेंस। तो भाई ये चीज़ें हमको देखनी पड़ेंगी इंपॉर्टेंट धारा की, ना कि भाई एक से लेके पचास तक फिर यहाँ से पूरा पूरा पाँच सौ ग्यारह तक, वो काम नहीं करना है, बल्कि आपको थ्योरी पे ध्यान देना है, है ना।
जैसे क्वेश्चन ये पूछ देगा कि भाई इसमें इसका ये काम हुआ, ये काम हुआ, इसमें कितनी सज़ा है। जैसे ये क्वेश्चन पूछ दिया कि चोरी में कितने लोग होने ज़रूरी है, या फिर बलवा में कितने, विधि विरुद्ध जमा में कितने लोग होने ज़रूरी है, इस टाइप से। मतलब कॉन्सेप्ट, आपको कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है, ना कि धारा रटने पे। धारा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट धारा रटना है, हम बता देंगे कौन कौन सी रटना है, वो अलग टॉपिक का विषय है। लेकिन आप पहले ये समझो कि आपको सारे धारा नहीं रटने हैं, है ना। उसके बाद आप एक बार अपना पढ़ लो, उसको याद कर लो, और उसके बाद उसका रिवीजन करते जाओ इसका। और हाँ, इसको जो है मूल विधि जो है ना, कम से कम हर दो तीन, जैसे आईपीसी पढ़े भाई, एक से आई से सौ तक हम जो भी इंपॉर्टेंट है इंपॉर्टेंट है हम पढ़ लिए, है ना। इसको क्या करना है कि दो तीन दिन पर एक बार आपको ज़रूर देख लेना है, क्योंकि ये इतना तेज़ी से भूलेगा ना कि हवा टाइट हो जाएगी। और दो तीन दिन पे देखते रहोगे ना तो आपको याद होगा, अच्छा चौबीस में ये है, पच्चीस में ये है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो सब अपना डेली ऐसे देखते रहो। तो इस तरह से आपको ये पढ़ना है। हट बे जल्दी मिट। मूल विधि पढ़ने का ट्रिक हमने आपको बता दिया कि सबसे पहले सारे धारा के चक्कर में पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अधिनियम था वो भी मैंने आपको बता दिया कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट अधिनियम है, पहले उनको पढ़ डालो, उनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है उनको पढ़ डालो, सारे कॉन्सेप्ट हम पढ़ लिए। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट धारा है वो तो भाई पूछ ही सकता है। और ये चीज़ हमेशा याद रखना मूल विधि में कि अबे हटे यार, ये किस दिन लागू हुआ और किस दिन जो है राष्ट्रपति ने साइन किया, है ना, ये दोनों चीज़ आपको हंड्रेड परसेंट याद रखनी है। और, और प्रवर्तन तो अब तो खैर पूरे भारत में हो चुका है, तो पहले ये चीज़ नहीं थी लेकिन अब ये चीज़ है, तो इस बात को याद रखना, है ना। इसके अलावा मूल विधि का इंपॉर्टेंट चैप्टर हो गया। प्रैक्टिस करने के लिए कोई भी मूल विधि की बुक ले लो, जैसे प्लेटफॉर्म वगैरह की आती है जिसमें सारे चैप्टर वो दिया रहता है, उसका क्वेश्चन आंसर है। पढ़ने के बाद जो है, क्योंकि देखो क्वेश्चन मूल विधि में घुमा सकता है क्योंकि इसकी लैंग्वेज बहुत टफ होती है, है ना, तो इसका क्वेश्चन सॉल्व सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो इस चीज़ का याद रखना। तो मूल विधि हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन हो गया। इसके बाद तीसरा नंबर जो आता है ना अपना, वो अर्थव्यवस्था आता है, इकोनॉमिक्स। इसके लिए भाई देखो यार, देखो ये अच्छा खासा लेवल का आता है, ऐसा नहीं है कि इजी आपको नहीं आएगा। और ये भी गारंटी है ना कि चार से पाँच क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। इसलिए मेरी एक राय मानो ना, अगर तो पहले से पढ़े हो तो बहुत अच्छा है, नहीं तो परीक्षा वाड़ी ले लो, लेकिन इस पूरी इस इसमें पूरी बुक नहीं पढ़ना, पहले सिलेबस देखना। उसकी वीडियो मेरे सब कहीं भी सिलेबस डाउनलोड कर लेना यूपीएसआई 2021 का, उसमें देखना जो कृषि वाला है, जैसे पंचवर्षीय योजना दिया होगा, जैसे और भी जो सिलेबस में दिया होगा ना, उसको पहले देखना, पहले वो चैप्टर इस बुक से पढ़ लो। और सेम वही चीज़ जो है पुनर्वलोकन से जो है, जो घटना चक्रीय पुनर्वलोकन आती है, वहाँ से वो वो क्वेश्चन को सॉल्व कर डालो। क्योंकि इसकी हिंदी वाली जो हिंदी में पेपर देंगे ना, उसकी लैंग्वेज बड़ी टफ होती है। देखो एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो कोचिंग में जैसे हम लोग संविधान पढ़ते हैं या इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, तो टीचर क्या होता है, मैं मतलब ये हम टीचर की गलती की गलती की बात नहीं कर रहे हैं, वो हमें आसान भाषा में समझाते हैं ताकि बच्चों को समझ में आए, है ना। लेकिन गलती क्या हो जाती है कि हम बुक नहीं पढ़ते हैं। तो बुक पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए ज़रूरी होता है ना कि तो कुछ लैंग्वेज ऐसी होती है ना जो बुक पढ़ने से ही समझ में आती है। और जब तक देखो सारी टीचर में मेहनत टीचर नहीं करता, जब तक आप खुद कुछ नहीं करोगे ना, चीज़ों को ढूंढोगे नहीं कैसे कैसे क्या है ना, तो कुछ नहीं होने वाला है, है ना। तो ये सब चीज़ों को ध्यान रखो। तो इसमें अर्थव्यवस्था की बात कर रहे थे, तो अर्थव्यवस्था में अपना जो है मेन मेन चैप्टर पढ़ लो, जैसे ये सब, जैसे ये कृषि हो गया, जैसे अपना ये पंचवर्षीय योजना हो गया, जैसे शेयर बाजार, शेयर बाजार के बारे में पढ़ लो, जैसे ये छोट क्या कहते हैं इसका क्या नाम होता है, जनसंख्या के बारे में पढ़ डालो, नगरीकरण के बारे में पढ़ डालो। उसके बाद जो है अपना ये एक चैप्टर तो डायरेक्ट नाम लिया है एफडीआई का, तो डायरेक्ट अपने सिलेबस में नाम दिया है, एफडीआई अब पढ़ डालो। तो ये सब चैप्टर आपको इस बुक में मिल जाएगा। और हाँ, उद्योग के बारे में दिया हुआ है घटना चक्र में, अरे सॉरी सिलेबस में हमारे, तो उद्योग भी चैप्टर ये परीक्षावाणी बुक में दिया हुआ है। तो यहाँ से जब आप पढ़ डालोगे ना तो आपका चार से पाँच क्वेश्चन बन गया। और देखो कॉन्स्टिट्यूशन से जो है, मतलब संविधान से जो है, मैंने बताया चौदह से पंद्रह क्वेश्चन आएगा आपका। मूल विधि से जो है चौदह से पंद्रह, यहाँ से छः से आठ क्वेश्चन आ सकता है। और इकोनॉमिक्स से जो है आपका चार से पाँच क्वेश्चन आ सकता है। अगर मोटा मोटी लेके चलो तो पंद्रह क्वेश्चन ये हो गया, छः क्वेश्चन ये हो गया, इक्कीस क्वेश्चन, और ये अगर चार ही जोड़ो तो पच्चीस क्वेश्चन आपका मोटा मोटी यहाँ से बस तीन चीज़ आपका पढ़ के तैयार हो गया, मतलब संविधान, मूल विधि और अर्थव्यवस्था पढ़ के आपका पच्चीस क्वेश्चन बन गया। अब क्या करना है, अब भैया देखो इतिहास पढ़ने का यहाँ कोई मतलब, अगर पहले से पढ़े हो तो बहुत बढ़िया है, अगर आप नहीं पढ़े हो तो आप कंप्यूटर पढ़ो। यहाँ से आपको दो क्वेश्चन मिलने की हंड्रेड पर, मतलब हंड्रेड परसेंट बोलने का क्या मतलब है, आप ये समझो ना कि आएगा। फिर एक हो जाता है पर्यावरण, है ना, पर्यावरण फिर देख लो, यहाँ से एक दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलेगा, फिर हंड्रेड परसेंट मतलब मिलेगा यार। फिर देखो करंट अफेयर, यहाँ से दो तीन, मतलब आप सोचो ये अपना कॉन्स्टिट्यूशन पढ़े, अर्थव्यवस्था पढ़े, और जो है मूल विधि पढ़े, कंप्यूटर पढ़े, पतली सी किताब, पर्यावरण पढ़े और करंट अफेयर पढ़े, ये आपका तीस से इकतीस क्वेश्चन हो जाता है। और भाई देखो कितना भी जीएस पढ़ लो ना, तीन से चार क्वेश्चन ऐसा देगा ना जो दुनिया का कोई व्यक्ति सॉल्व नहीं कर पाता। अगर तुक्का सही नहीं हुआ ना तो कोई नहीं सॉल्व कर पाएगा। और बाकी इतिहास से एक दो क्वेश्चन, भूगोल से एक दो क्वेश्चन और साइंस से एक दो क्वेश्चन, उसमें भी अगर इतिहास पढ़ना है, अगर इतिहास पढ़ने पढ़ना ही है तो यहाँ से भाई आधुनिक पढ़ लो। अगर सम, समय है तो भाई समय कहाँ बचा है, पहले से पढ़े तो अच्छा है, रिवीजन कर लो, नहीं अगर पढ़े हो तो आधुनिक पढ़ लो। इसमें क्या करना है, साइंस में फिजिक्स केमिस्ट्री छोड़ लो, बस बायो पढ़ लो। भूगोल में क्या करना है, देखो भूगोल थोड़ा सा समझ लो, इसको थोड़ा मैं बता दे रहा हूँ। हटा सावन की घटा। देखो भूगोल में क्या करना है भैया, भूगोल में देखो पूरा थ्योरी उरी नहीं पढ़ना है, कहाँ कौन सा ज्वालामुखी है, कहाँ कौन सा पर्वत है, कहाँ कौन सा झरना है, कहाँ कौन सा जलप्रपात है, कहाँ कौन सी बहु बहुउद्देशीय परियोजना है, और कहाँ कौन सा नदी निकलती है, कौन सी किसकी सहायक नदी है, कौन सा पर्वत है, कौन सा विश्व का सबसे बड़ा है, मतलब फैक्ट बेस आपको पढ़ना है। कहाँ कौन सी पहाड़ियाँ हैं, कहाँ कौन से पर्वत हैं, आपको बस भूगोल के नाम पे आपको ये चीज़ें पढ़नी है। भारत से सटे पड़ोसी देश, मतलब बस थ्योरी आपको यहाँ पे भूगोल में नहीं पढ़ना है। और यहाँ यहाँ से अगर इस तरह से आप पढ़ोगे तो एक दो क्वेश्चन अगर भूगोल का आएगा तो मैक्सिमम चांस है वो इसी टाइप के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। इतिहास मैंने आपको बता दिया कि भाई जो है आप आधुनिक पढ़ डालो, कैसे पढ़ना है भाई, अपना थ्योरी पढ़ने के बाद पुनरावलोकन से उसको सॉल्व करो बस, इसके अलावा जीएस में कुछ नहीं करना है। फिर से एक बार आप अब आपको टोटल एक बार सम, समराइज़ कर दे रहे हैं पूरा जितना चीज़ मैंने आपको बताया है। अभी तो समझा समझा के बताएं तो थोड़ा टाइम लग गया है भाई। एक बार फाइनल जो है पूरा बता दे रहा हूँ मैं कैसे क्या करना है। देखो सबसे पहले बात हमने किया था मैथ्स की, है ना, सबसे पहले बात हुई थी मैथ्स की। तो मैथ्स में मैंने आपको बताया था तीन टाइप से बताया था। एक अर्थमेटिक वाला चैप्टर हमने आपको बताया था, एक हमने बताया था जो फुटकर वाला मैथ जो होता है उसके बारे में बताया था, तीसरे नंबर पे हमने आपको बताया था एल्जेब्रा वाला पोर्शन, एल्जेब्रा और ज्योमेट्री वाला पोर्शन, ठीक है। ये आप पढ़ लोगे तो आपका 20 से 22 क्वेश्चन हो जाएगा, ये आप पढ़ लोगे तो आपका 7 से 9 क्वेश्चन हो जाएगा, मतलब एक एवरेज में ले लो तो 30 क्वेश्चन ये हो गया। पाँच क्वेश्चन यहाँ से रीजनिंग का आएगा, बचा पाँच क्वेश्चन ये आएगा, पाँच से छः क्वेश्चन यहाँ से एक क्वेश्चन कम हो जाएगा तो इधर बढ़ जाएगा। तो मोटा मोटी ये है पढ़ने का तरीका मैथ्स क्या है। अब डेढ़ महीने का जो समय बचा हुआ है, पहले हम जितने सारे चैप्टर हैं, जो जो चैप्टर हमें आते हैं, जो जो हम अपना पढ़ चुके हैं, वो सारे चैप्टर को जो है हमको एक बार पूरा चैप्टर एक दिन में एक चैप्टर को रिवीजन करना है। रिवीजन रिवीजन करने से फ़ायदा क्या होगा, सारे ट्रिक टिप्स जो भी हैं वो सब हमारे टिप्स पे आ जाएंगे, है ना। उसके बाद हमको जो घटना चक्र की प्रीवियस ईयर सेट है वहाँ से हमको प्रीवियस प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन लगाना है। उसके बाद हमको डेली जो है पचास क्वेश्चन रखना है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन रखना है। ये आपकी मैथ्स मैथ्स का पूरा अपना हो गया। इसके बाद बात करेंगे रीजनिंग की, तो रीजनिंग में भी सेम आपको यही करना है, जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है उसको पूरा एक बार पूरा चैप्टर जो है अच्छे से देख लेना है, सारे चैप्टरों को एक बार अच्छे से देख लेना है।
मतलब जो जो चैप्टर है सारे चैप्टर को एक बार देख लो, फिर प्रीवियस ईयर और बाकी क्वेश्चन को मिला के सॉल्व करना है। जी जी एस वाले पोर्शन में आपको पहले कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना है, कॉन्स्टिट्यूशन के बाद आपको जो है मूल विधि पढ़ना है, मूल मूल विधि के बाद जो है इकोनॉमिक्स पढ़ना है, इकोनॉमिक्स के बाद आपको जो है पर्यावरण पढ़ना है, कंप्यूटर पढ़ना है, यूपी पढ़ना है और करंट पढ़ना है। ये सारी ये सारी चीज़ें अगर आप पढ़ डालें तो आपका तीस क्वेश्चन यहाँ से हो जाएगा। बाकी इतिहास, भूगोल और बाकी फलाना दिखाना वो दस क्वेश्चन आएगा, उसके चक्कर में अगर नहीं पढ़े तो छोड़ दो, अगर पढ़े हो तो कोई बात नहीं है। पढ़ने का तरीका वही है कि भैया जो है परीक्षा वाणी पढ़ो, कॉन्स्टिट्यूशन में परीक्षा वाणी पढ़ो, परीक्षा वाणी के बाद जो है घटना चक्र की करंट पुनर्लोकन से क्वेश्चन को सॉल्व करो और प्रैक्टिस करते जाओ, ठीक है। उसी तरह बाकी सब ये सब भी है। तो कुल मिला के भाई आप लोग को यही सब चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कहीं से कोई डाउट है, कहीं कोई समस्या है, कहीं की कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो बताएं। और हमारा प्रयास कैसा था ये सारी चीज़ों को समझाने का, मतलब रिसर्च कैसा था कि किस तरह से पढ़ना है, किस तरह से जो डेढ़ महीने में जो है नब्बे दिन में, सॉरी नब्बे दिन का बचा है, कहाँ बचा है, पैंतालीस से पचास दिन में जो ये रणनीति है क्या फॉलो कर सकते हैं, मतलब क्या मतलब ये क्या ये सही है। तो अगर आपको सही लगे तो बताइए, गलत लगे तो बताइए। वैसे मेरे हिसाब से बहुत सोच समझ के हमने बताया है। और एक कमज़ोर विद्यार्थी, एक कमज़ोर विद्यार्थी जो है उसको भी ध्यान में रख के बताया है हमने ये चीज़ें। अगर हमारा प्रयास आपको ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। जय हिंद, जय भारत।